नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। BPSC उनहत्तरवीं एकीकृत परीक्षा का आंसर की जारी। वेबसाइट पर सरकारी जमीन का ब्यौरा दर्ज करने का मिला Ultimatum. बिहार सिपाही भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले में बातचीत का ऑडियो आया सामने। विष्णुपद मंदिर पहुंचे राज्यपाल आर्लेकर, किया पिंडदान। टीम इंडिया ने मेंस क्रिकेट में जीता गोल्ड, मैच बारिश की वजह से हुई रद्द। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BPSC उनहत्तरवीं एकीकृत परीक्षा का आंसर की जारी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो BPSC एकीकृत उनहत्तरवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लिए थे तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से BPSC एकीकृत उनहत्तरवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा का आंसर की जारी कर दिया गया है। ऐसे में वे अभ्यर्थी जो इस परीक्षा में शामिल हुए थे वे आयोग की आधिकारिक वेबसाइट bpsc.bih.nic.in पर जाकर जारी किए गए आंसर की को देख सकते हैं और उसे डाउनलोड कर सकते हैं। वहीं वे परीक्षार्थी जो आंसर की में दिए गए उत्तर से सहमत नहीं है वो अपने डैशबोर्ड पर लॉगिन कर 9 से 11 अक्टूबर तक प्रमाणिक स्रोत या साक्ष्य अपलोड करते हुए अपनी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। बता दें कि आपत्ति दर्ज कराने के लिए परीक्षार्थी को निर्धारित शुल्क भी चुकाना होगा। Travel and Tourism Fair का उद्घाटन हुआ आज, कई देश होंगे शामिल। आज यानी कि 7 अक्टूबर से 8 अक्टूबर तक बिहार की राजधानी पटना के ज्ञान भवन के सम्राट अशोक कन्वेंशन सेंटर में पहली बार Travel and Tourism Fair आयोजित किया गया है, जिसमें देश विदेश के कई प्रतिनिधि शामिल होंगे। इस बारे में पर्यटन सचिव अभय कुमार सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस आयोजन में भारत के 10 राज्य से 125 से अधिक प्रतिनिधि भाग लेंगे। इसके अलावा इस आयोजन में भारत के पड़ोसी देश नेपाल, बांग्लादेश और श्रीलंका के भी प्रतिनिधि शामिल होंगे। इस आयोजन में पर्यटन उद्यम को बढ़ाने की संभावनाओं पर विचार किया जाएगा। यहाँ आने वाले प्रतिनिधि बिहार के पर्यटन स्थलों की जानकारी लेंगे और उसे अपने राज्य देश में बताने का काम करेंगे। टीम इंडिया ने मेंस क्रिकेट में जीता गोल्ड, मैच बारिश की वजह से हुई रद्द। आज एशियन गेम्स 2023 में भारत और अफगानिस्तान के बीच खेले गए क्रिकेट मुकाबले में भारत ने अपने नाम गोल्ड मेडल कर लिया है। बता दें कि आज हुए इस मैच में भारत ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया, जिसके बाद अफगानिस्तान की टीम की ओर से 18.2 ओवर में 5 विकेट पर 112 रन ही बनाए जा सके और फिर बारिश होने की वजह से मैच को रद्द कर दिया गया। लेकिन भारत को आईसीसी टी ट्वेंटी के रैंकिंग के आधार पर विजयी घोषित करते हुए गोल्ड मेडल सौंप दिया गया। दरअसल आईसीसी टी ट्वेंटी के रैंकिंग में भारत पहले स्थान पर है तो वहीं अफगानिस्तान 10वें स्थान पर। मालूम हो कि भारतीय टीम पहली बार इस यार्ड में हिस्सा ली थी और पहली बार ही अपने नाम स्वर्ण पदक किया। इसी के साथ भारत अब तक एशियन गेम्स 2023 में अपने नाम 28 गोल्ड मेडल, 35 सिल्वर मेडल और 41 ब्रॉन्ज मेडल कर चुका है।
वेबसाइट पर सरकारी जमीन का ब्यौरा दर्ज करने का मिला Ultimatum. राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के सचिव जय सिंह के द्वारा सरकारी जमीन में हो रही गड़बड़ी के शिकायतों को देखते हुए राज्य के सभी जिलों को पत्र लिखा है और कहा है कि जिले में मौजूद सरकारी जमीन का कितना रकबा है उसकी जानकारी 20 अक्टूबर तक वेबसाइट पर दर्ज करा दे। और इसके साथ ही जिलाधिकारी यह भी घोषणा करे कि उनके जिले की सभी सरकारी जमीन का वितरण वेबसाइट पर दर्ज है और जानकारी ऑनलाइन उपलब्ध है। बता दें कि विभाग की ओर से यह कदम इसलिए उठाया गया है क्योंकि विभाग की ओर से कई बार कहे जाने के बाद भी जिलों के द्वारा यह जानकारी विभाग को सौंपी नहीं दी गई थी। बता दें कि विभाग की ओर से जिलाधिकारियों को कहा गया है कि वे अपने जिले में 10 अक्टूबर तक राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक कर जमीन का वितरण जुटा लें। बिहार से तीन लोगों का फुटबॉल के मास्टर ट्रेनर के रूप में किया गया चयन। बिहार से तीन लोगों को फुटबॉल के मास्टर ट्रेनर के रूप में चुना गया है, जो बिहार के सभी जिलों के विद्यालयों में मौजूद चार साल से चौदह साल तक के बच्चों को जो फुटबॉल में अभिरुचि रखते हैं उन्हें फुटबॉल के प्रशिक्षण के गुण सिखाएंगे। इस बारे में मास्टर ट्रेनर रजनीश पांडे के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि बिहार सरकार के ऑल इंडिया फेडरेशन फुटबॉल की तरफ से और भारत सरकार की नई स्कीम है, जिसके तहत फीफा के साथ मिलकर बच्चों को फुटबॉल के प्रति जागरूक करने का काम किया जाएगा। इनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार जिन तीन मास्टर ट्रेनर का चयन किया गया है उन्हें ब्रिटेन, स्पेन सहित all India federation of football के कोच द्वारा ट्रेनिंग दी जा रही है। बिहार सिपाही भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले में बातचीत का ऑडियो आया सामने। बिहार सिपाही बहाली परीक्षा के पेपर लीक मामले को लेकर ईओयू के द्वारा लगातार जांच की जा रही है। बता दें कि अब इस मामले में एक ऑडियो सामने आया है जो कि औरंगाबाद के परीक्षा माफिया रंजीत कुमार व एक अभ्यर्थी के अभिभावक के बीच का है। मालूम हो कि सामने आई इस ऑडियो से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि परीक्षा माफियाओं के द्वारा अपने अभ्यर्थियों को विशेष पेन दिया गया था और मात्र तैंतीस गोला ही रंगने का निर्देश दिया गया था। इस ऑडियो में यह भी समझाया गया है कि उसके ऊपर भी एक अभिभावक है जिसका नाम श्रीकांत है। वह सेटिंग कराने के लिए रकम की भी डीलिंग कर रहा है। पहले एक लाख रुपए देना है और बाद में आठ दशमलव पाँच शून्य लाख रुपए और इसके बाद मैट्रिक व इंटर का मूल प्रमाण पत्र भी जमा करना है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब तक इस मामले को लेकर कुल चौहत्तर प्राथमिक दर्ज कराई गई है और 150 लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है। विष्णुपद मंदिर पहुंचे राज्यपाल आर्लेकर, किया पिंडदान। आज यानी कि 7 अक्टूबर को बिहार के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर सुबह करीब 9 बजे गया पहुंचे, जहां उन्होंने विष्णुपद में अपने पितरों के निमित्त तर्पण का कर्मकांड किया। वहीं वहीं राज्यपाल के आगमन को लेकर जिला प्रशासन के द्वारा 9 बजे से 9:20 तक घुंघरी टार बाईपास होते हुए नारायणी पुल बंगाली आश्रम रोड को 20 मिनट के लिए बंद कर दिया गया था। वहीं प्रशासन की ओर से आमजनों और पंडा समाज के लोगों से अपील की गई थी कि वे सभी उक्त रूट से उस समय आवागमन न करें। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस दौरान राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर करीब ढाई घंटे तक गया में रहे। वहीं वे गया से 11 बजे के बाद वापसी किए।
Beur jail में सुबह सुबह हुई छापेमारी। आज शनिवार सुबह सुबह पटना सदर डीएसपी स्वीटी सहरावत और एसडीएम सहित कई बड़े अधिकारियों के द्वारा पटना Beur jail में छापेमारी करने के लिए पहुंची गई। फिलहाल छापेमारी में क्या क्या मिला यह स्पष्ट नहीं हो सका है। वहीं इस छापेमारी से जेल की सुरक्षा में मौजूद कर्मियों में हड़कंप मच गया। बता दें कि पुलिस के द्वारा Beur jail के अलावा फुलवारी जेल में भी दबिश दी गई है। बता दें कि छापेमारी सुबह पौने छह बजे से साढ़े आठ बजे तक चली। वहीं मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार Beur jail से कुछ भी हासिल नहीं हुआ है। हालांकि फुलवारी जेल से बताया जा रहा है कि नशीली दवाएं बरामद की गई है। मामले में आगे की कार्रवाई की जा रही। BPSC असिस्टेंट भर्ती से जुड़े अभ्यर्थी को अहम नोटिस जारी। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा असिस्टेंट भर्ती परीक्षा 2023 से जुड़े अभ्यर्थियों के लिए एक अहम नोटिस जारी की गई है, जिसमें कहा गया है कि वैसे संविदा कर्मी जो बिहार लोक सेवा आयोग मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा में सम्मिलित हुए थे और जो अपने ऑनलाइन आवेदन से सामान्य प्रशासन विभाग बिहार संकल्प ज्ञापांक 1003 जो कि 22 जनवरी 2021 को जारी किया गया था, इस ज्ञापन के तहत विधिवत नियोजित सहायक के पद पर कार्यरत रहने कार्यानुभव का दावा करने वाले अभ्यर्थियों संबंधित अनुभव प्रमाण पत्र जमा करने का अवसर दिया जा रहा है। बता दें कि असिस्टेंट पद के लिए अनुभव रखने वाले अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट पर लॉगिन कर संबंधित सक्षम अधिकारी की ओर से जारी अनुभव प्रमाण पत्र आज से 15 अक्टूबर 2023 तक 100 के बी पीडीएफ साइज अपलोड करना सुनिश्चित कर सकते हैं। NHRC ने प्रत्यय अमृत समेत मुजफ्फरपुर के डीएम एसएसपी को किया दिल्ली तलब। सरकारी अव्यवस्था के कारण अपनी दोनों किडनी गंवा चुकी सुनीता को इंसाफ मिल सके, इसको लेकर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के द्वारा सुनवाई करते हुए मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे की धारा तेरह के तहत नोटिस जारी कर स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत और मुजफ्फरपुर जिले के डीएम व एसएसपी को 13 नवंबर 2023 को आयोग के समक्ष सदैव उपस्थित होने के आदेश दिए गए हैं। बता दें कि इस मामले को लेकर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के द्वारा विभाग के प्रधान सचिव से पीड़िता के किडनी प्रत्यारोपण पर चार सप्ताह के अंदर रिपोर्ट मांगी गई थी और साथ ही जिले के डीएम व एसएसपी से इस मामले के संबंध में स्थिति से संबंधित रिपोर्ट मांगी गई थी, लेकिन अब तक आयोग की ओर से ये सभी रिपोर्ट नहीं मिल पाए थे और न ही स्वास्थ्य विभाग द्वारा कोई सकारात्मक पहल की गई थी। दुर्गा पूजा के लिए हावड़ा रक्सौल के बीच चलेगी स्पेशल ट्रेन। 15 अक्टूबर से दुर्गा पूजा की शुरुआत हो रही है। ऐसे में दुर्गा पूजा में अपने घर बिहार लौटने वाले लोगों की भीड़ को देखते हुए पूर्व मध्य रेलवे प्रशासन की ओर से क्यूल, बरौनी, समस्तीपुर, दरभंगा, सीतामढ़ी के रास्ते हावड़ा एवं रक्सौल के बीच पूजा स्पेशल ट्रेन के परिचालन की शुरुआत की जाएगी। बता दें कि इस बात की जानकारी पूर्व मध्य रेल के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार के द्वारा दी गई है। बता दें कि जिन ट्रेनों का परिचालन किया जाना है उनमें गाड़ी संख्या शून्य तीन शून्य चार तीन हावड़ा रक्सौल पूजा स्पेशल है, जिसका परिचालन इक्कीस अक्टूबर 2023 से 18 नवंबर 2023 तक प्रत्येक शनिवार को किया जाएगा। वहीं वापसी में गाड़ी संख्या शून्य तीन शून्य चार चार रक्सौल हावड़ा पूजा स्पेशल ट्रेन का परिचालन 22 अक्टूबर 2023 से 19 नवंबर 2023 तक प्रत्येक रविवार को किया जाएगा।
फिल्म अब तो सब भगवान भरोसे का प्रमोशन करने पटना पहुंचे Vinay Pathak. तेरह अक्टूबर को शिलादित्य बोरा के निर्देशन में बनी फिल्म अब तो सब भगवान भरोसे भारत समेत यूके, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और न्यूजीलैंड के सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। ऐसे में इस फिल्म के प्रमोशन को लेकर बीते दिन एक्टर Vinay Pathak बिहार की राजधानी पटना पहुंचे। इस दौरान उनके साथ निर्देशक शिलादित्य बोरा भी मौजूद रहे। बता दें कि उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए अपनी फिल्म को लेकर कहा कि यह एक अनोखी फिल्म है, इसे सभी को देखना चाहिए। वहीं फिल्म के एसोसिएट प्रोड्यूसर वहीं फिल्म के एसोसिएट प्रोड्यूसर रविराज पटेल के द्वारा बोला गया कि यह फिल्म सही और गलत शिक्षा के बीच की व्यथा पर गंभीर बात रखती है। इसके अलावा फिल्म के निर्देशक के द्वारा कहा गया कि वह पहली बार पटना आई है, यहाँ जो लोगों से प्यार और सम्मान मिला उसे कभी नहीं भूल सकता। छठ महापर्व को लेकर बयालीस गंगा घाटों को तैयार करेगा नगर निगम। सत्रह नवंबर को नहाय खाए के साथ छठ महापर्व की शुरुआत हो रही है। ऐसे में बांकीपुर, पाटलिपुत्र, नूतन राजधानी और पटना सिटी अंचल के अंतर्गत आने वाले बयालीस घाटों को 16 नवंबर तक तैयार करने का लक्ष्य रखा गया है, जिस पर कुल पाँच करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। बता दें कि इन पैसों से घाटों पर लाइटिंग, पानी में बैरिकेडिंग, अप्रोच रोड निर्माण, अस्थायी शौचालय बनाने, चेंजिंग रूम बनाने आदि का काम पूरा किया जाएगा। बता दें कि घाटों का निर्माण गंगा के जलस्तर को ध्यान में रखते हुए किया जाएगा। वहीं खतरनाक घाटों की पहचान नगर निगम के द्वारा 15 अक्टूबर के बाद की जाएगी और इस दौरान जिन खतरनाक घाटों की पहचान की जाएगी इनकी बैरिकेडिंग की जाएगी ताकि वहां कोई न जा सके। इसके अलावा कई जगहों पर अस्थायी तालाब का भी निर्माण किया जाएगा। बिहार से पैरा मिलिट्री फोर्स हटाने पर राज्य सरकार ने केंद्र से कहा ये। बीते दिन नई दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में आयोजित हुई वामपंथी उग्रवाद पर समीक्षा बैठक में राज्य सरकार की ओर से बिहार के मुख्यमंत्री के स्थान पर सीनियर मंत्री विजय कुमार चौधरी शामिल हुए थे, जहां उन्होंने कहा कि बिहार के द्वारा माओवादी गतिविधियों पर नियंत्रण पाने में महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की गई है, लेकिन केंद्र सरकार को इस कायम रखने के लिए राज्य की मदद करनी होगी। उन्होंने कहा कि बिहार सरकार की ओर से यह मांग की गई थी कि सुरक्षा संबंधी खर्च और विशेष आधारभूत संरचना योजना की जगह कोई केंद्रीय योजना शुरू की जाए और साथ ही बिहार के जिन इलाकों से माओवादी गतिविधियां कम हुई है वहां ऐसी ही स्थिति बनी रहे, इसके लिए कम से कम केंद्रीय सुरक्षा बलों को अगले पांच सालों के लिए तैनात रखा जाए। उन्होंने कहा कि भारत को माओवादी मुक्त घोषित करने की हड़बड़ी में राज्य सरकार की सहमति के बिना सुरक्षा बलों को वापस नहीं बुलाना चाहिए। सीबीएसई नौवीं और ग्यारहवीं की रजिस्ट्रेशन डेट बढ़ी। सीबीएसई नौवीं और ग्यारहवीं की रजिस्ट्रेशन डेट बढ़ी। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई के द्वारा स्कूलों से किए गए अनुरोध के बाद नौवीं और ग्यारहवीं के लिए रजिस्ट्रेशन डाटा जमा करने की तारीख को आगे बढ़ाकर 25 अक्टूबर 2023 तक कर दिया गया है। ऐसे में अब 25 अक्टूबर तक डाटा जमा करने पर किसी तरह का कोई विलंब शुल्क नहीं लगेगा। वहीं वे छात्र जिनका पंजीयन कराने में देरी होगी वे अब 25 अक्टूबर तक अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। इसके अलावा विलंब शुल्क के साथ डेटा जमा करने की तिथि 26 अक्टूबर से 29 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई है। बता दें कक्षा 9 के लिए रजिस्ट्रेशन करने वाले छात्रों को रजिस्ट्रेशन शुल्क तीन सौ रुपए चुकाने होंगे, तो वहीं कक्षा 11 के छात्रों को भी रजिस्ट्रेशन के लिए तीन सौ रुपए ही चुकाने होंगे।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोलू यादव तिलकई, गोनर शर्मा, रवि कुमार राम, रंजीत मिश्रा, रंगीला भान प्रकाश, सतीश सुमन, नुन्नू गोलू कुमार, सदुल्लाह पलवी, मोहम्मद फहीम, राजकिशोर महतो, शैलजा कुशवाहा, बाबूलाल मरांडी, राकेश कुमार, मोहम्मद अफजल मंसूरी, दिलीप कुमार यादव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, एशियन गेम्स 2023 में क्रिकेट भारतीय टीम के गोल्ड मेडल जीतने पर आप क्या संदेश देना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।